Hello guys, welcome back to my channel fast fix techno. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ display section के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे प्रॉब्लम्स, डिस्प्ले से क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है, उसका सॉल्यूशन हम लास्ट में जानेंगे, और उसको ट्रैक को, वो ट्रैक कैसे काम करता है, उसमें voltage कौन कौन सी इंपॉर्टेंट होती है, वो सब आज हम इसकी वीडियो, इस वीडियो में जानेंगे। तो बेसिकली हमारे फ़ोन में दो टाइप की डिस्प्लेज आती हैं, उसके ट्रैक भी दो अलग अलग ट्रैक्स होते हैं। तो पहली आईपीएस डिस्प्ले होती है, उसका अलग ट्रैक होता है, एमोलेड डिस्प्ले का अलग ट्रैक होता है। तो आज जिसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ वो है आईपीएस डिस्प्ले का ट्रैक। तो चलिए अच्छे से समझते हैं इसे। जो हमारे आईपीएस किसी भी डिस्प्ले में अगर हमारा फॉल्ट आता है, वो ज़्यादातर कौन सी क्या क्या फॉल्ट आता है वो देख लेते हैं हम। ब्लैक डिस्प्ले हो जाना, ब्लू डिस्प्ले हो जाना, ग्रीन डिस्प्ले हो जाना, वाइट डिस्प्ले हो जाना, डिस्टर्ब डिस्प्ले आना या हाफ डिस्प्ले आना। तो ये सारी हमारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है हमें। तो इनका सॉल्यूशन मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। उससे पहले मैंने एक बोर्ड ले लिया रेडमी एट ए का, तो इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो कनेक्टर पे जूम करने के बाद कुछ ऐसा आता है। तो जो ये कॉइल्स लगी हैं पैचेबल वाली, इससे दस लाइनें निकलती हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो ये दस लाइनें को बोलते हैं हम M I P I lines. इससे ये क्या होती हैं, M I P I lines data और क्लॉक की लाइंस होती हैं जो सिग्नल्स पे काम करती हैं, सी पी यू से कम्युनिकेट करने का काम करती हैं डिस्प्ले को। उसके बाद V S P V S N, ये ग्राफिक्स बनाती हैं हमारी, ये बहुत इंपॉर्टेंट voltage होती है। उसके बाद 1.8 बनती है हमारी जो पावर आईसी से बनती है। उसके बाद T E line trading effects कहते हैं। उसके बाद आईडी की लाइन क्या काम करती है, वर्जन को मैच कराने का। कभी कभार देखे होगा हमने कि फोल्डर लगाते समय उसकी डिस्प्ले पे लाइनिंग आ रही है, नया फोल्डर लगा रहे हैं तब भी, भी वो वर्जन मैच ना होने के कारण आता है। तो ये हमारी आईडी वाली लाइन करती है। उसके बाद रीसेट वाली लाइन 1.8 भी बनती है। तो इसको हम और अच्छे से डिटेल में समझते हैं। तो देखिए एम आई पी आई की लाइन 10 लाइन कहाँ गई है हमारी सी पी यू आई सी में। उसके बाद V S P V S N charging I C में गई है। किसी किसी में चार्जिंग आईसी पे नहीं होती, अलग से display display आईसी दे रखी होती है। अब ये हम अच्छे से समझेंगे। एक ले लिया मैंने डिस्प्ले कनेक्टर ले लिया, उसके बाद C P U I C, power I C और चार्जिंग आईसी। तो सबसे पहले जो लाइन बनती है हमारी चार्जिंग आईसी से आउटपुट होके एक कॉइल के थ्रू एक पैरेलल में एनपीसी लगा है, उसके बाद ये पावर आईसी में चली गई है। तो इस लाइन को हम क्या बोलते हैं, वीपीएस लाइन 3.7 इसमें इन होती है पावर आईसी में। उसके बाद हमारी चार्जिंग आईसी आउट करती है हमारी, एक कैपेसिटर लगा है पैरेलल में और एक रजिस्टर लगा है पैरेलल में। उसके बाद ये लाइन डिस्प्ले कनेक्टर को मिल जाती है। तो इस लाइन को हम क्या बोलते हैं, V S P, voltage supply positive, five volt आती है इसमें। उसके बाद जो लाइन बनती है उसके बोलते हैं हम एक कैपेसिटर लगा देते हैं, एक रजिस्टर लगा दिया हमने, उसके बाद ये डिस्प्ले कनेक्टर पे चली जाती है। इसे बोलते हैं हम V S N voltage supply negative five volt. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वोल्टेज है, चार्जिंग आईसी से आउटपुट हो रही है या ग्राफिक आईसी से भी आउटपुट हो सकती है बोर्डों में, तो ज़रूरी नहीं है, मगर ये बननी चाहिए फाइव वोल्ट माइनस और फाइव वोल्ट प्लस। अगर ये नहीं बनेगी तो आपके ग्राफिक्स नहीं आएँगे, फ़ोन में ब्लैक आएगी डिस्प्ले। उसके बाद जो पावर आईसी से हमारी वोल्टेज बनती है, एक कैपेसिटर लगा है, उसके बाद एक रजिस्टर लगा है सीरीज में, उसके बाद ये गई है हमारे डिस्प्ले कनेक्टर पे। तो इस वो, इस वोल्टेज का नाम क्या है, L C D L six one point eight volt. तो one point eight volt power IC से हमेशा आएगी ही आएगी, या एनेबल वोल्टेज होती है display section की, 1.8 आएगी ही आएगी। ये लाइट सेक्शन को अनेबल करने के लिए होती है, 1.8 मिलनी चाहिए display section को पावर आईसी से। इसको हम वी आई ओ वोल्टेज भी बोल सकते हैं, किसी किसी फ़ोन में वी आई ओ के नाम से होती है 1.8। उसके बाद जो देखने को मिलती है, एक रजिस्टर के थ्रू सीरीज में लगा है, तो ये लाइन निकल के हमारे डिस्प्ले कनेक्टर पे जाती है। इस लाइन का नाम क्या होता है, LCD रीसेट, मतलब डिस्प्ले को रीसेट करती है ना जो लाइन, जो डिस्प्ले हम चलाते हैं बार बार बदलते हैं, तो वो रीसेट लाइन करती है। 1.8 वोल्टेज बनती है इसमें, सीपीयू से जाती है सीधा हमारे डिस्प्ले कनेक्टर पे। तो उसके बाद देख लेते हैं हमारी कौन सी लाइन बनती है। एक रजिस्टर लगा है, रजिस्टर सीरीज में है, उसके बाद ये लाइन सीधा डिस्प्ले कनेक्टर पे चली गई है। इसे क्या बोलते हैं, L C D I D line. I D की लाइन मतलब वर्जन मैच कराने के लिए, एक या दो भी हो सकती हैं, क्योंकि वर्जन मैच कराना ज़रूरी होता है। अगर वर्जन मैच नहीं होगा तो ये लाइन ख़राब होती है। किसी किसी फ़ोन में डिस्प्ले लॉक कर डालने पे वर्जन मैच नहीं करता है, तो लाइन को भी देखना पड़ता है कभी कभार कि ये लाइन तो ख़राब नहीं है। इस लाइन पे सिर्फ फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी आती है और रीडिंग आती है ग्राउंड से, वोल्टेज नहीं आती है इसमें। उसके बाद जो लाइन बनती है एक रजिस्टर से होती हुई हमारी C P U I C से आउट होगी और डिस्प्ले कनेक्टर पे जाएगी। इस लाइन को क्या बोलते हैं हम, L E D T E। जो हमारे छोटे छोटे पार्टिकल्स बन के एक वो बनाता है ना, स्क्रीन दिखाता है, तो वो टी ई की लाइन होती है। अगर हाफ डिस्प्ले आया या झिलमिला सी रही है डिस्प्ले, तो वो टी ई की लाइन में इफेक्ट होता है। इस पे भी हमारी वोल्टेज नहीं बनती है, फ्रीक्वेंसी आती है और ग्राउंड से रीडिंग आएगी। उसके बाद जो लाइन बनती है हमारी एम आई पी वाली लाइंस बनेंगी, जो हमारे सीपीयू से डिस्प्ले कनेक्टर पे जाती है। इस पे ना वोल्टेज आएगी ना फ्रीक्वेंसी आएगी, इसमें फ्रीक्वेंसी आएगी डिस्प्ले पे, वोल्टेज नहीं आएगी। तो 10 लाइनें बनेंगी जो हमारी M I P I line बोलते हैं, इन्हें 10 लाइन बनती हैं, सीधा डिस्प्ले कनेक्टर पे जाती है। इन्हें क्या बोलते हैं, M I P I line, ten line data और क्लॉक की। ये सिग्नल्स लाइन होती है, इसमें फ्रीक्वेंसी आएगी, वोल्टेज नहीं आएगी और ग्राउंड से सभी पे सेम रीडिंग आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा 5-10 ऊपर नीचे हो सकता है, उतना चलता है। अब इसके बाद हम आगे देखते हैं।
तो मैंने आपको समझा दिया अच्छे तरीके से कि M I P I line अगर हमारी ख़राब होगी तो कहाँ से होगी? सीपीयू से। ये पैचेबल कॉइल्स को भी चेक कर लेना एक बार। अगर ये ख़राब हो जाती है, अगर कोई निकाल देता है तो भी नहीं आएगी। हम इस पर जंपर कर सकते हैं आमने सामने की लाइन पे, तो उससे हमारी डिस्प्ले ओके हो जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने वोल्टेज लिख दी है, किस किस पे कितनी कितनी वोल्टेज बनती है। पीपीएच पे 3.7 वोल्ट बनेगी, LCD L6 पे 1.8 वोल्ट बनेगी, जिसे हम VIO voltage भी बोलते हैं, और वन VREG भी आ सकती है किसी किसी फ़ोन में, और VIO भी आ सकती है। VSP voltage supply positive को हम फाइव वोल्ट बोलते, फाइव वोल्ट आनी चाहिए इसमें प्लस की, और इसमें VSN पे फाइव वोल्ट नेगेटिव आनी चाहिए। LCD reset N पे आएगी 1.8 वोल्ट, LCD ID पे नो वोल्टेज, कुछ भी वोल्टेज नहीं आती है, ग्राउंड से रीडिंग आएगी बस। उसके बाद LCD TE पे कुछ भी रीडिंग नहीं आती है। टेन एम ए पी की लाइन पे भी वोल्टेज नहीं आएगी, बस ग्राउंड से रीडिंग आएगी। अब मैंने आपको लास्ट में बोला था कि मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा इन सब चीज़ों के, तो प्रॉब्लम समझ देख लेते हैं। ब्लैक डिस्प्ले आना, ब्लू डिस्प्ले हो जाना, ग्रीन डिस्प्ले हो जाना, वाइट डिस्प्ले हो जाना, डिस्टर्ब डिस्प्ले हो जाना और हाफ डिस्प्ले हो जाना। तो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है ब्लैक डिस्प्ले हो जाना। तो ये हमारी लाइट सेक्शन से भी हो सकती है ब्लैक डिस्प्ले जब आती है, और LCD से भी हो सकती है, ग्राफिक्स से भी हो सकती है। तो, तो सबसे पहले हम ग्राफिक्स को ही चेक करते हैं, तो इसका सॉल्यूशन दे, देख लेते हैं। तो अगर ब्लैक डिस्प्ले आएगी हमें क्या चेक करना है, वीएसपी लाइन चेक करनी है, वीएसएन चेक करनी है, V R G one point eight voltage check करनी है, ये सारी लाइनें चेक करनी है। और 1.8 भी चेक करनी है जो पावर आईसी से आती है हमारी, VREG कहते हैं, और या VIU। उसके बाद अगर हमारी ब्लू डिस्प्ले आ रही है तो MIPI की लाइन चेक करिए, वरना CPU को रिबॉल कर दीजिए। ग्रीन डिस्प्ले आ रही है तो MIPI सारी लाइन चेक करनी है सिग्नल्स की, उसके बाद CPU को रिबॉल कर देना है। वाइट डिस्प्ले में भी CPU को रिबॉल कर दो। डिस्टर्ब डिस्प्ले आ रही है, अगर झिलमिला सी आ रही है, चीटी चल रही है, तो उसमें भी CPU को रिबॉल कर देना है। हाफ डिस्प्ले आ रही है, दो डिस्प्ले अलग अलग दिख रही हैं, डबल दिख रही है फ़ोन में, तो भी CPU की प्रॉब्लम होती है। I hope आपको समझ आया होगा इससे ज़्यादा। अगर एमोलेड डिस्प्ले के बारे में आपको चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।